आज हम बनाएँगे स्वीट और वो भी बहुत ही इजी तरीके से। तो ये स्वीट का नाम है dryfruit exotica. ये स्वीट देखने में जितना अच्छा लगता है उससे कई गुना ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता है। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो dryfruit exotica बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए मावा। तो ये मावा मैंने घर पे बनाया है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हो। तो सबसे पहले हमें चाहिए मावा। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी मावा लिया है और एक कटोरी नारियल का बुरादा लिया है। और यहाँ पे मैंने लिए हैं dry fruits. तो dry fruits में मैंने लिए हैं पिस्ता, बादाम और काजू। तो इन सबको मैंने ड्राई रोस्ट कर दिया है और फिर चॉप कर दिया है। तो इन तीनों को मैंने दो दो चम्मच लिया है। आप इसमें अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो। अब इन सबको एकदम बराबर से मिक्स कर लेंगे और अब इसके अंदर ऐड करेंगे कंडेंस मिल्क। तो कंडेंस मिल्क ऐड करने से इसमें बाइंडिंग आ जाएगी। तो कंडेंस मिल्क ऐड करने के बाद उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच जितना कंडेंस मिल्क लिया है। तो ये देखिए हमारा ये मिक्सचर एकदम रेडी है। अब इसको साइड में रख देंगे और अब हमें ले लेना है एक पैन और इसके अंदर ऐड करेंगे घी। तो यहाँ पे घी मैंने एक चम्मच लिया है और घी मेल्ट होते ही उसके अंदर ऐड करेंगे dry fruits. तो ये dry fruits मैंने दो दो पीसेस में कट कर लिए हैं और इसको अब थोड़ी देर सौटे कर लेंगे। तो दो से तीन मिनट में अच्छे से सौटे हो जाएंगे। तो अब हमें चाहिए इस तरह का मोल्ड। अगर आपके पास इस तरह का प्लास्टिक मोल्ड नहीं है तो आप कोई भी ट्रे या फिर थाली के अंदर भी इसको सेट कर सकते हो। अगर आप थाली या फिर ट्रे यूज़ कर रहे हो तो उसको पहले घी से ग्रीस कर दीजिए ताकि जब उसे अनमोल्ड करें तो इजीली निकल जाए। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है यहाँ पे एक मोल्ड। तो इस तरह का मोल्ड मेरे पास पड़ा हुआ था तो मैंने ले लिया है। आपके पास कोई सा भी मोल्ड हो आप ले सकते हो। अब इस मोल्ड के अंदर जो हमने मावे वाला मिक्सचर रेडी किया था वो इसके अंदर स्प्रेड कर देंगे और सबसे पहले लेयर हम मावे वाली लगाएंगे। दूसरी लेयर हम लगाएंगे चॉकलेट की। तो यहाँ पे मैंने डार्क चॉकलेट ली है, उसको मेल्ट कर दिया है और जो पहली लेयर हमने लगाई थी उसके ऊपर उसको डाल देना है, अच्छे से स्प्रेड कर देना है और दो से तीन मिनट उसको फ्रिज में सेट होने के लिए रख देना है। और थोड़ा सा सेट हो जाए फिर इसके ऊपर डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट। तो यहाँ पे मैंने काजू बादाम और पिस्ता लिए हैं और काजू बादाम पिस्ता डालने के बाद मैंने लगाई है वाइट चॉकलेट की लेयर। वाइट चॉकलेट को भी मैंने मेल्ट करके लिया है और हमने जो काजू बादाम की लेयर लगाई थी, जो ड्राई फ्रूट्स की लेयर लगाई थी, उसके ऊपर हम वाइट चॉकलेट को स्प्रेड कर देंगे और उसको भी दो से तीन मिनट फ्रिज में सेट होने के लिए रख देना है। और फिर से अगेन उसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स का लेयर और लास्ट में यहाँ पे मैंने मिल्क चॉकलेट को लिया है मेल्ट करके और इसके ऊपर स्प्रेड कर दिया है। और अब इसके ऊपर लगाएंगे dry fruits जो हमने घी में सौटे करके रखे हुए थे। तो एक एक dry fruits लेके उसको इस तरह थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ के हम चॉकलेट के ऊपर लगा देंगे। चॉकलेट अभी सेट नहीं हुआ है, थोड़ा सा मेल्टेड फॉर्म में है, तो उसके ऊपर dry fruits अच्छे से चिपक जाएंगे। और अब इसके ऊपर ये एडिबल कॉपर लीफ लगा देंगे तो देखने में बहुत ही बढ़िया लगेगा।
तो ये देखिए हमारा dry fruit exotica एकदम रेडी है और देखने में कितना मस्त लग रहा है, लेकिन अभी इसको सेट होने के लिए रखना पड़ेगा। तो फ्रिज में इसको पाँच से सात मिनट सेट होने के लिए रख देंगे। पाँच से सात मिनट में इजीली सेट हो जाएगा। तो ये देखिए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और इसको मैंने इजीली अनमोल्ड कर दिया है। तो ये देखिए लेयर्स एकदम क्लियर दिख रहे हैं। नीचे मावे की लेयर, फिर dark chocolate, white chocolate and milk chocolate. देखते ही खाने का मन कर जाए इस तरह का ये स्वीट है। बहुत ही कम समय में और इजीली ये स्वीट बन जाता है। तो आप भी घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए फटाफट से इसको अब कट कर लेते हैं। तो कट करने से पहले उसको थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे आने देंगे और फिर उस पर कट लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी जल्दी कर दी है, इसलिए मेरे पीसेस एकदम परफेक्ट नहीं हुए। आप थोड़ा सा उसको रूम टेम्परेचर पे आने देना और फिर कट करना, तो बहुत ही मस्त पीसेस बनेंगे। तो ये देखिए हमारा dry fruit exotica एकदम रेडी है। तो टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ओके, तो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।